देश में पहली बार Happiness Index चारी किया गया है। खुश रहने में पंजाब के लोग भी अवल हैं। आमतोर पर लोग सोचते हैं कि शादी शुदा की तुलना में कुवारे जादा खुश रहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। Study के मताबिक कुवारों की तुलना में शादी शुदा जादा खुश है। Happiness Index द्वारा मार्च से जुलाई 2020 के बीच ये Study की गई। इसमें करीब 16,950 लोगों ने हिस्सा लिया। Study में पता लगा कि मिजुरम, पंजाब और अंडमान निकोबार तीन सबसे खुशनमा राज्य हैं। बड़े राज्यों में पंजाब, गुजराद और तेलेंगाना अववल हैं और छोटे राज्यों में मिजुरम, सिक्किम और अरुनाचल शिर्षपर हैं। रहने वाले राज्यों के लिस्ट में इन राज्यों का प्रदर्शन ठीक नहीं है। ये स्टड़ी IIM और IIT में प्रोफेसर रहे राजेश पिलानिया ने की है। रिजल्ट बताता है कि विवाहिक स्थिती, आयूवर्ग, शिक्षा और कमाई का सकरात्मक रूप से खुशी से सीधात संबंध है। अब विवाहित लोगों की तुलना में शादी शुदा लोग ज़ादा खुश होते हैं। इस स्टड़ी में ये भी देखा गया कि करोना का लोगों की खुशी पर क्या प्रभाव पड़ा। हावर्ड बिजनस स्कूल की असिस्टन प्रोफेसर डॉक्टर एशले विलियंस ने बताया कि जो लोग पैसे की जगा समय को जादा महत्व देते हैं, वो जादा खुश रहते हैं। महराष्ट्र दिल्ली और हर्याना की लोगों की खुश्यों पर करोना ने सबसे ज़ादा असर डाला हैं, जबकि पुड्डुचेरी और जम्मु कश्मीर के लोगों पर कोई असर देखने को नहीं मिला। वहीं मनिपूर, अंडमान और निकोबार द्वीब और लक्ष द्वीब में लोग इस दोर में आशावादी बने रहें। स्टेडी के मुताबिक देश की लोग भविश्य को लेकर आशावादी हैं और अगले पांच साल में मौजुदा स्थिती की तुलना में खुद को जादा खुश और संपन्न देख रहें। भविश्य की हैपिनेस रैंकिंग में मनिपुर, अंडमान, निकोबार, द्वीब और गुजरात सबसे खुशनमा राज्य हैं। बड़े राज्य में गुजरात, उत्राखन और आंध्र शिर्श पर हैं। आपको ये खबर कैसी लगी? कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। साथी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप सबस्क्राइब कीजिए। टीवी नाइन भारत वर्ष।